नमस्कार, kaash तक में आप सभी का स्वागत है। अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ, जिस पल का हम सभी को बेसब्री से इंतजार था वो पल आ चुका है। बाबा नामदेव की काव्यांजलि ब्रांड ने कोरोना की वैक्सीन को बना लिया है। काव्यांजलि के शोधकर्ताओं ने कई अनुसंधानों के बाद ये विजय हासिल की, जिसमें हमारे नागरिकों का भी खूब योगदान रहा। तो मेरे हाथ में ये कोई तुलसी अर्क, गिलोय या gau mutra का kadha नहीं है, ये वही चमत्कारी वैक्सीन है जिसको बाबा नामदेव की काव्यांजलि द्वारा बनाया गया है। कुछ ही पल में हमारे साथ बाबा नामदेव जुड़ने वाले हैं, तो बाबा नामदेव से जानेंगे कि इस वैक्सीन का कैसे उपयोग करना है और ये कैसे इन्होंने जीत इतनी बड़ी हासिल की। तो मैं बाबा नामदेव से कनेक्ट हो रहा हूं अभी। बाबा नामदेव, सबसे पहले तो काव्यांजलि को, शोधकर्ताओं को और आपको बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने सर्वश्रेष्ठ विजय हासिल की। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा इस वैक्सीन का कैसे यूज़ करना है, कैसे उपयोग करना है और कैसे कोरोना से ये निजात दिलाने में हमारे नागरिकों की मदद कर पाएगी। हाँ हाँ, अच्छा, बहुत शुक्रिया बाबा नामदेव। तो बाबा नामदेव ने बताया कि तीन दिन के अंदर 69% लोगों को कोरोना पॉजिटिव से नेगेटिव करने में ये वैक्सीन सफल रही और वहीं सात दिन में 100% लोगों को कोरोना पॉजिटिव से नेगेटिव करने में ये वैक्सीन काफ़ी सफल रही है। तो इसको कैसे यूज़ करना है वो भी बाबा नामदेव ने बताया। सबसे पहले हमें एक मंत्र का जाप करना है।
Corona go, corona go, go corona, go corona,
एक बार इस थाली को हमने बजाना है। मैं आपको पूरा करके दिखाऊंगा इस वैक्सीन का यूज़ कैसे उपयोग करना है इस वैक्सीन का, ताकि सारे नागरिक कोरोना से मुक्त हो पाएं। पांच बार हमको ये करना है और उसके बाद में इस वैक्सीन का सेवन करना है। इसका स्वाद बिल्कुल नेस्कैफे की कॉफ़ी ही जैसा है। तो बाबा नामदेव से एक बार मैं कनेक्ट होकर पूछता हूँ कि क्या ये सही किया मैंने। आप हमारे साथ जुड़े रहिए। लगता है बाबा नामदेव कहीं बिजी हो गए हैं, हमारी कॉल का आंसर नहीं दे रहे हैं अभी। हो सकता है कि वैक्सीन के प्रचार में कहीं और गए होंगे। ओह, एक इम्पॉर्टेंट कॉल आ रहा है। दर्शकों, मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा, इसको लेना मुझे काफ़ी ज़रूरी है। Hello.
A few moments later.
तो लीजिए, एक और बड़ी खबर आ गई है अभी कि बाबा नामदेव को गिरफ्तार कर लिया गया है और इस वैक्सीन के प्रचार के ऊपर रोक लगा दी गई है। जी हाँ, आयुष मंत्रालय द्वारा इस वैक्सीन के प्रचार को रोक दिया गया है। तो मैं माफ़ी चाहता हूं आपसे कि हम अभी इसका प्रचार ही कर रहे थे। आप हमारे साथ इस बड़ी खबर के लेकर के जुड़े रहिएगा।
तो kaash तक को अब खत्म करते हैं और अपने टॉपिक पर आते हैं। वो एक मजाक था, फेक था। तो आज का हमारा टॉपिक भी यही है, fake news या झूठी खबरें। आज डिस्कस करेंगे क्या कुछ कर सकती है ये fake news और कितने ही लोगों की जानें गई हैं इस fake news के कारण, और एज अ सिटीजन या भारत के नागरिक होने के नाते हम क्या कुछ कर सकते हैं इसको कंट्रोल करने के लिए, इसको रोकने के लिए। हम ऐसे ही स्टिग्मेटिक टॉपिक्स एवरी वीक आप सबके साथ में लाते रहेंगे गाइस। सो do support. अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले अभी सब्सक्राइब कीजिए, और अगर सब्सक्राइब कर दिया है तो do share our channel guys. सबसे बड़ा रीजन, रीजन कहें या कैरियर कहें इस fake news को फैलाने का है, वो है सोशल मीडिया, जैसे Facebook, YouTube, WhatsApp. India WhatsApp का सबसे बड़ा यूजर है 400 मिलियन सब्सक्राइबर्स या उपयोगकर्ताओं के साथ में, और ये आंकड़ा जुलाई 2019 का है और हम अब हम अगस्त 2020 में बैठे हैं, तो ये आंकड़ा कितना बढ़ गया होगा आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हो। इस ज़रा इस ग्राफ को देखिए, लगभग 56% लोग जो 35 साल तक की उम्र के हैं वो ऐसे ही सोशल मीडिया का सहारा लेते हैं न्यूज़ या समाचार को देखने के लिए। वैसे हम न्यूज़ चैनल्स का भी क्या ही कहें।
गई थी। तुम चने कुकर पर चढ़ा करके मेरे पास आई थी। तब रसोड़े में कौन था? मैं थी, तुम थी, मैं थी, तुम थी।
तो अब देखते हैं कि कैसे और कहाँ इस fake news का यूज़ किया जाता है। clickbait सबसे बड़ा और कॉमन एग्जाम्पल है clickbait. सरल भाषा में clickbait का मतलब होता है झूठी तसल्ली देकर लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करना या उनसे अपना काम निकलवाना। सोशल मीडिया साइट्स पर clickbait का यूज लिया जाता है सोशल मीडिया साइट्स की पॉपुलैरिटी बढ़ाने के लिए या उस पर ट्रैफिक लाने के लिए। महाभारत के टाइम पे भी clickbait का यूज देखने को मिला था, जब श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को गुरु द्रोण के पास भेजकर यह संदेशा पहुंचाया था कि अश्वत्थामा मारा गया। ये खबर सुनते ही गुरु द्रोण कमजोर पड़ गए कि अश्वत्थामा उनका बेटा मारा गया। लेकिन अश्वत्थामा मारा तो गया था, पर उनका बेटा नहीं, एक हाथी। दूसरे नंबर पे आता है पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स में भी fake news काफी बड़ा किरदार निभाती है। किसी पार्टी को तोड़ने के लिए या किसी संगठन को तोड़ने के लिए या लोगों को वोट के लिए अपनी तरफ आकर्षित करने में fake news काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। बिजनेस, तो ऐसे ही clickbait का यूज करके लोगों को अपनी तरफ आकर्षित किया जाता है, पैसा कमाया जाता है, बिजनेस को वायरल किया जाता है और पैसा कमाने के बाद निकल जाया करता है। अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता। आप सबको वो फ्रीडम 251 मोबाइल तो याद ही होगा। तो ऐसे ही clickbait का यूज करके ये सब बिजनेस अपना फायदा उठाते हैं, तो उस पर भी हमें ध्यान देना चाहिए।
patanjali में हमने उन चीज़ों को अवॉइड किया है।
Quality, design, price and India.
और लास्ट है कल्चरल, रिलीजियस या फैमिली फ्रेंड्स का सोशल मीडिया ग्रुप्स।
हम इतना भरोसा करते हैं इन सब खबरों पे, इन सब लोगों की खबरों पे या संदेशों पे कि हम जांच पड़ताल करते नहीं हैं कि घर के ग्रुप में आया है तो वो सच ही होगा। और वहीं कि बाबा जी ने कहा है कि समोसे के साथ में लाल चटनी खानी है, हरी नहीं खानी, तो सब में फैला दिया कि लाल चटनी ही खाना, पैसा आएगा। तो इन सब खबरों के जरिए भी fake news जन्म लेती है। लेकिन हम कैसे इस fake news के जाल में फंस जाते हैं? साइकोलॉजी की माने तो दो सबसे बड़े कारण हैं इसके। पहला, इमोशंस। ऐसी न्यूज़ हमारे इमोशंस को टारगेट करती है, हम अपना कंट्रोल खो बैठते हैं। इस पे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है वो हम वीडियो के लास्ट में डिस्कस करेंगे। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इनसे मिलिए, ये हैं कर्नाटका के प्रताप, जिन्होंने दावा किया था कि काफ़ी गरीब घर से हैं। इन्होंने 600 ड्रोन्स बनाए हैं। ड्रोन साइंटिस्ट के नाम से इनको बुलाया जाने लगा। 600 ड्रोन्स बनाए, वो भी किससे? टीवी और मिक्सर ग्राइंडर्स के टूटे फूटे पार्ट्स को जोड़ करके मीडिया हाउसेज ने इनको वायरल कर दिया, काफ़ी फेमस हो गए। प्रधानमंत्री के द्वारा इनको जॉब ऑफर भी हुआ, इन्होंने दावा किया था ऐसा, और इनको एक अवार्ड भी मिला प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। बाद में पता चला कि प्रताप ने वो ड्रोन्स बनाए नहीं, सिर्फ उन ड्रोन्स के आगे खड़े होकर के अपनी तस्वीरें ली हैं। दूसरा कारण है अधीरता या इम्पेशेंस। कोई भी दिलचस्प खबर सुनते ही मतलब अंदर से ऐसे हो जाता है कि बस सब में खबर वो सुना दो, बाद में पता लगता है उस खबर की कितनी सच्चाई है या वो खबर कितनी गलत है। वहीं ये ज़रा सा मजाक या ऐसी ही कुछ fake news कितनी घातक साबित हो सकती है, देखते हैं। अलवर में देखने को मिला कि कुछ डेयरी वर्कर्स या ओनर्स को टारगेट किया गया भीड़ ने, उनको कुछ को मार भी दिया। fake news ये फैली थी कि ये लोग गौ हत्या के आरोपी हैं, गौ हत्या में शामिल हैं। वहीं इसी साल अप्रैल में पालघर लिंचिंग केस देखने को मिला। fake news के चलते दो साधुओं को अपनी जान गंवानी पड़ी और बाद में भी इस लिंचिंग केस को fake news के चलते ही कम्युनल एंगल देकर के दंगे भड़काने की भी कोशिश की गई। हद तो तब होती है कि जब ये मीडिया हाउसेस भी बिना फैक्ट चेकिंग के ऐसी ही fake news टीवी पर पेश करते हैं। वो 2000 के नोट की चिप का मामला तो याद ही होगा आप सबको। भ्रष्टाचार का तो पता नहीं, लेकिन काश वो चिप कोरोना में हमारी कुछ मदद कर पाती।
काले धन पर रोक के लिए लाए जा रहे दो हजार रुपए के करेंसी नोट को बनाने के लिए state of the art nano technology का इस्तेमाल होगा। दो हजार रुपए के हर एक नोट पर एनजीसी यानी नैनो जीपीएस चिप लगा हुआ होगा। कोई सैटेलाइट लोकेशन की जानकारी लेने के लिए सिग्नल देता है, एनजीसी लोकेशन से इस सिग्नल को रिफ्लेक्ट कर देता है। इससे लोकेशन का सही अंदाजा मिल जाता है और सैटेलाइट को करेंसी के सीरियल नंबर की भी जानकारी मिल जाती है।
तो देखा आपने कैसे बिजनेस में ये काम आती है fake news. एक ऐसी ही fake news 2018 में असम में देखने को मिली थी, जिसमें दो लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी जब भीड़ ने उनको टारगेट किया था बच्चों की तस्करी या चाइल्ड ट्रैफिकर्स के आरोप लगाकर उनको मार डाला था।
The primary issue is that of governance and not technology. The technology will keep advancing and the society needs to keep up with it. And it is the government's job to raise awareness so that citizens can keep up with advancing technology.
अगर fake news को गूगल में सर्च करें तो ऐसे ही लिंचिंग केसेस, मॉब अटैक्स ना जाने कितने देखने को मिलते हैं सर्च रिजल्ट्स में। अब बात करते हैं कि कैसे हम इस fake news को कंट्रोल कर सकते हैं, अपने आप को कैसे बचा सकते हैं इस fake news के जाल में फंसने से। ज़्यादा कुछ नहीं करना, पांच चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहला, गूगल इट। अगर आपको लगता है कि कोई खबर फेक है, झूठी है, उसको गूगल कर लीजिए। सर्च रिजल्ट से आपको पता चल जाएगा कि कितनी सच्चाई है और कितनी झूठी है ये खबर। दूसरा, बी श्योर देन शेयर। अगर आपको लगता है कि आप खुद ही श्योर नहीं हो इस खबर के लिए तो उसको शेयर मत कीजिए, पहले खुद तसल्ली कीजिए तभी शेयर कीजिए। तीसरा, रिपोर्ट इट। अगर कोई खबर झूठी लगती है, फेक लगती है, तो उसको लाइक और शेयर मत कीजिए। लाइक और शेयर करेंगे वो वायरल होगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जाएगी, तो उसको रिपोर्ट कीजिए। चौथा, डबल चेक। अगर कोई पोस्ट से आपको देख करके गुस्सा आता है या आप इमोशनल हो जाते हो तो उसको खास करके डबल चेक कीजिए, क्योंकि ऐसी ही न्यूज़ हमारे इमोशंस को काफ़ी ज़्यादा टारगेट करती हैं। And last, think logically. Logically सोचिए, ऐसी खबरों के ना सर होते हैं ना पैर होते हैं, तो खुद लॉजिकली सोचिए। साथ ही में कुछ ऐसी वेबसाइट्स भी हैं जो ऐसी fake news की फैक्ट चेकिंग में हेल्प करती हैं, तो हम उनका भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे ऑल्ट न्यूज़, बूम। और आईपीसी के कुछ लॉज भी बने हुए हैं ऐसी fake news को कंट्रोल करने के लिए, रोकने के लिए। अगर हम ऐसी ही कोई fake news हमारे सामने आती है तो इन लॉज के तहत हम कंप्लेंट कर सकते हैं, जैसे section 5051 of Indian Penal Code, section 66D of Information Technology Act, section 54 of Disaster Management Act. इन तीनों लॉज का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड किया है, वहां से जाकर के आप डिटेल में पढ़ सकते हो। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के जरिए हम आप सबको समझा पाए होंगे कि कितना नुकसान पहुंचा सकती है ऐसी fake news, इसको कैसे रोकना है और इसको शेयर नहीं करना है। शेयर करना है तो इस चैनल kaash को शेयर कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए। Do support us guys by subscribing and sharing, and don't forget to press that bell icon to not miss any of our videos. अगर कोई भी फीडबैक्स या सजेशंस है हमारे लिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Till then keep supporting Kaash.